पीजियाई सैफ़ई में आडमिट कराया था परन्तु सभी प्रयास के बावजूद भी बच्चे की जान नहीं बचाई जा सकी इसके बाद जब बच्चे की मिटी लेकर वापिस आया जा रहा था उस समय परिवार को उतेजित करके कुछ ऐसे ऐलिमेंट्स थे जिनके दुआर यह एंबुलेंस जिससे बच्चे की बड़ी को लेकर आया जा रहा था उससे बच्चे की बड़ी को खीचने का प्रयास किया और जो स्कूल है जिस स्कूल में बच्चा पढ़ता था आधर्श इंटर कॉलेज वहाँ पर उसके सामने उसको रखके काफी भीड़बार इकठी की जिसमें पुलिस के द्वारा काफी सूजभूच से नियुनतमबल का प्रयोक करके पूरी स्थिती को हैंडल किया और जो उपद्रवी थे उनको आइडेंटिफाई किया गया है इन सभी को चिन्हित करके नियमानुसार विदिक कारवई प्रचलित है अभी बच्चे की जो में और रखना है बॉड़ी को क्योंकि 24 गंटे से उपर हो गया है तो बॉड़ी अभी पेरेंट्स के पास ही है उनको समझाया जा रहा है एक गाड़ी उसमें जली थी बाकी तीन गाड़ियों में शीशे फूटे थे क्योंकि काफी वहां पे अद्धे पड़े थे जो कंस्ट्रक्शन माटीरियल था वहां पे किसी-किसी जगे पे और रेलवे लाइन के पास से उठाके जो ऐसे उपदवी एलिमेंट्स थे जो पर तीस लोगों से जादा लोगों को चिन्हित कर लिया गया है उन पर नामजद अभियोग पंजिक्रित किया गया है वाकी शेश कारवाई चल रही है जो भी आगे कारवाई होगी उससे आपको अवगत कराया जाएगा जो भी कारवाई होगी उससे आपको तज समय अबगत कराया जाएगा